Welcome to Mastermind Of Gk. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, Bihar police Constable इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पदों के लिए आज से फ्रेंड्स आपको कंटिन्यू प्रैक्टिस सेट मैं प्रोवाइड कराऊंगा। एग्जाम के बारे में मैं पहले भी वीडियो बनाकर बता चुका हूं फ्रेंड्स कि Bihar police Constable का एग्जाम से संबंधित कोई भी नोटिफिकेशन सीएसबीसी के ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं आया है, लेकिन उम्मीद है फ्रेंड्स कि जनवरी के प्रथम सप्ताह में इससे संबंधित कुछ नोटिफिकेशन आ जाएगा, तो लास्ट जनवरी में एग्जाम कंडक्ट करवाया जा सकता है। फरवरी माह में नहीं होगा फ्रेंड्स, क्योंकि फरवरी में आपका बिहार बोर्ड मैट्रिक का एग्जाम है, तो उसमें आपको बीस बाईस तारीख तक वो आपका जगह नहीं मिलेगा सेंटर का, इसलिए फरवरी में नहीं। अगर फरवरी में होगा भी फ्रेंड्स तो लास्ट फरवरी में होगा, नहीं तो मार्च में पूरी संभावना है कि एग्जाम कंडक्ट करवा लिया जाएगा। आप लोग देखिए अभी से तैयारी में लगे रहे फ्रेंड्स। और आपका जो धांधली हुआ था उससे क्वेश्चन आउट था, तो उसमें बहुत सारे जो क्वेश्चन वायरल किए थे वो गिरफ्तार भी हुए फ्रेंड्स। इस बार सीएसबीसी है जो पूरी, अ, कदाचार मुक्त परीक्षा कराने की कोशिश में है फ्रेंड्स। तो आप लोग तैयारी पर विशेष फोकस करें, ज़्यादा नहीं फ्रेंड्स, आप लोग साठ प्लस भी अगर स्कोर करते हैं मेरिट से तो आपका इसमें, अ, Bihar police में मेरिट बन सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी से आप लोग को ध्यान देने की ज़रूरत है। क्रैश कोर्स में भी चलाया था फ्रेंड्स, उसमें भी नहीं डाल रहा हूँ, लेकिन अब मैं इस पर प्रत्येक दिन वीडियो आप लोग को प्रोवाइड कराऊंगा और साथ में प्रैक्टिस सेट भी वेबसाइट पर और पीडीएफ भी आप लोग को व्हाट्सएप ग्रुप में मैं प्रोवाइड कराऊंगा। ठीक है फ्रेंड्स, काफ़ी दिनों से यूट्यूब पर मैं वीडियो नहीं बना रहा था, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे थे कि सर पढ़ाई जारी रखिए, तो मैं आपको फुल प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराता रहूँगा और टॉपिक वाइज भी जीके जीएस देते रहूँगा। तो आज के वीडियो में फ्रेंड्स देखिए full mock test देखने वाले हैं, तो आप लोग लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, एक दिन में तैयारी नहीं होगी और एग्जाम डेट नहीं आया, इसलिए क्या है सभी स्टूडेंट लोग थोड़ा सा आलसपन सब में हो गया है, अच्छी तरह से पढ़ाई नहीं कर रहे हैं। लेकिन मेरा मानना है कि फ्रेंड्स आप लोग कुछ ना कुछ प्रत्येक दिन पढ़ाई करते रहें, लगे रहें, आपकी तैयारी होती रहेगी। Bihar police Constable में जो परीक्षा में प्रश्न पूछा जा रहा है फ्रेंड्स, तो देखिए क्वेश्चन मॉडरेट रहता है। ठीक है, तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट करिएगा, हर एक तरह का जीके जीएस पढ़ते रहेगा फ्रेंड्स, तो ऑप्शन से भी वो उसका आंसर आप छाट सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग प्रैक्टिस सेट करें और जो पीडीएफ दिया उसका रिवीजन आप लोग करते रहें। चलिए फ्रेंड्स, तो जो स्टूडेंट पहले बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिएगा और फ्रेंड्स वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आप लोग देखिए गेस करते चलेगा, ठीक है फ्रेंड्स, तभी आप लोग को पढ़ने में मजा आएगा कि इसका आंसर आपका सही होता है कि गलत होता है। जितना देर मैं क्वेश्चन पढ़ता हूँ उतना देर में आप लोग इसका आंसर देख लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और फिर सही आंसर मैं बताऊंगा उससे मिलाइएगा। आज का पहला सवाल आप लोग के सामने हिंदी से है फ्रेंड्स। देखिए इसमें full mock test है, तो सभी तरह के प्रश्न देखने को मिलेंगे फ्रेंड्स। मैथ वाला प्रश्न को इस पर सोल्व करने में नहीं बनेगा तो उसको स्किप करते जाएंगे, बाकी जो भी है फ्रेंड्स आपको देखते चलेंगे। आज का पहला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन प्रेम शब्द का पर्यायवाची शब्द पर्यायवाची नहीं है कह रहा है, ठीक है, प्रेम का। तो पहला का क्या होगा, प्रेम का प्रणय तो होगा फ्रेंड्स, पर्यायवाची कह रहा है ना, पर्यायवाची नहीं है।
पर्यायवाची नहीं तो ये तो आपका है, अनुराग भी प्रेम का है, प्रीति भी है, ये घृणा, घृणा है जो पर्यायवाची नहीं है फ्रेंड्स, इसका प्रेम का अपोजिट एक तरह से कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी पहला का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल को देखिए, जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित महाकाव्य है। जयशंकर प्रसाद, ठीक है फ्रेंड्स, तितली इन्होंने ही लिखा था फ्रेंड्स, याद रखिएगा। जयशंकर प्रसाद द्वारा कौन है, तो पहला का होगा कामायनी, बहुत ही फेमस है कामायनी का जो रचनाकार है कौन है, जयशंकर प्रसाद है। एक पूछा जाता है मैला आंचल फणीश्वर नाथ रेणु का है, वो भी याद रखिएगा। साकेत, साकेत है जो मैथिली शरण गुप्त का होता है। देखिए साकेत का जो तीन दो फेमस है फ्रेंड्स, साकेत हो गया, यशोधरा हो गया, ठीक है फ्रेंड्स, साकेत, यशोधरा, ये सब का लेखक कौन है फ्रेंड्स, तो मैथिली शरण गुप्त है। तो यहाँ पूछा जा रहा है जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित महाकाव्य कौन है, तो correct answer option number D हो जाएगा। सभी लोग याद रखेंगे, साकेत किसने लिखा, यशोधरा किसने लिखा। देखिए तो इसमें साकेत एक हो गया फ्रेंड्स, एक यशोधरा हो गया, ठीक है, याद रखिए, एक साकेत हो गया, एक यशोधरा हो गया, साकेत, यशोधरा और एक है फ्रेंड्स भारत भारती, ठीक है फ्रेंड्स, एक है जो भारत भारती, तो तीनों याद रखिएगा। जैसे आपका मैथिली शरण गुप्त का मैं जो बता रहा हूँ इंपॉर्टेंट है, वो भी याद रखिएगा। साकेत, यशोधरा और भारत भारती तीनों के लेखक हैं जो आपका मैथिली शरण गुप्त है, जबकि जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित महाकाव्य का है तो कामायनी है। आंसू का इन्होंने लिखा है, तितली उन्होंने लिखा है। तो जयशंकर प्रसाद का मैंने तीन बताया, एक कामायनी बताया, एक आंसू बताया, एक तितली बताया। तो तीनों के रचनाकार जयशंकर प्रसाद है। साकेत, यशोधरा और भारत भारती के रचनाकार कौन है, तो मैथिली शरण गुप्त है। ये सभी जो मैं बताता हूँ उसको याद करते चलिएगा फ्रेंड्स। चलिए अगला सवाल को देखते हैं। अरुण यह मधुमय देश हमारा, जहाँ पहुँच अनजान छिजित को मिलता एक सहारा, उपयुक्त वाक्य उपयुक्त काव्य पंक्तियों किस कवि द्वारा रचित है? तो तीन का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स, ये भी है जो आपका जयशंकर प्रसाद के द्वारा, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल को देखिए, अगला सवाल आपका है कि साहित्यिक का शुद्ध शब्द होगा, साहित्यिक का शुद्ध शब्द कौन सा होगा? तो देखिए किस इसका चार का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, इस तरह से लिखा जाएगा साहित्यिक। अगला सवाल को देखिए, आंखों देखा गदर रचना किस विधा, किस विधा रचना की विधा क्या है? ठीक है फ्रेंड्स, आंखों देखा गदर की किसका है, तो पाँच का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर ए संस्मरण है, ऑप्शन नंबर बी पाँच का करेक्ट आंसर होगा। छठा नंबर सवाल को देखिए, छठा नंबर सवाल है, यदि वह परिश्रम करता तो प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण होता, वाक्य किस प्रकार का है? ये क्वेश्चन शायद आपका Bihar police में पहले पूछा जा चुका है। छह का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी संकेतार्थक वाक्य है। यदि वह परिश्रम करता तो प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण होता है, एक संकेत दे रहा है तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो कम बोलता है उसके लिए उपयुक्त उपयुक्त शब्द है। देखिए इस क्वेश्चन पूछा जा सकता है फ्रेंड्स, जो बहुत कम बोलता है उसे मितभाषी कहा जाता है। सात का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा मितभाषी। जो कम बोलता है उसे क्या कहते हैं? मितभाषी। जो ज़्यादा बोलता है उसे क्या कहते हैं? वाचाल कहा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। तो ज़्यादा बोलता है उसको वाचाल कहा जाता है, जो कम बोलता है उसको क्या कहते हैं? मितभाषी कहा जाता है, ठीक है, कम बोलता है। तो सात का करेक्ट आंसर ये हो गया। आठवां नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स, आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा रचित कविता की परख किस प्रकार का निबंध है? तो आठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स समीक्षात्मक है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप लोग गेस करते चलिएगा। अगला सवाल आपका है कि निम्न वाक्यों में से अशुद्ध वाक्य कौन सा है? अशुद्ध वाक्य इसको छांटने के लिए कर रहा है, तो नौ का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स मैंने हस्ताक्षर कर दिया है, आपका ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स शाब्दिक दृष्टिकोण से देखिए हस्ताक्षर है जो गलत लिखा हुआ है, हस्ताक्षर में आधा स होता है, इस तरह से लिखा जाता है हस्ताक्षर, ठीक है फ्रेंड्स। इसमें देखिए पूरा लिखा हुआ है, तो यहाँ पर कर रहा है निम्न वाक्यों में से अशुद्ध वाक्य कौन सा है, तो मैंने हस्ताक्षर कर देते हैं। यहाँ पर देखिए शाब्दिक दृष्टि से गलत हो रहा है, तो यहाँ हस्ताक्षर इस तरह से होना चाहिए। अगला सवाल है फ्रेंड्स कि वर्तनिक दृष्टि से अशुद्ध विकल्प को चुनिए, तो दस का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, वृत्तानुप्रास, ठीक है, वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध विकल्प को चुनिए तो आपका ए हो जाएगा। ग्यारह नंबर सवाल को देखिए, ग्यारह नंबर सवाल है जो आपका अंग्रेजी से है फ्रेंड्स, अंग्रेजी से भी सिंपल सिंपल प्रश्न है, fill in the blanks with suitable option से कर रहा है। No sooner did she receive a telegram, यहाँ पर क्या होगा फ्रेंड्स, तो then हो जाएगा, यानी कि ग्यारह का correct answer option number no sooner did she receive telegram than she left for home, तो हाँ ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बारह नंबर सवाल को देखिए, बारह नंबर सवाल आपका है कि change passive voice to active voice, इससे एक क्वेश्चन पूछा जाता है, it is time to ring the bell, इसका पैसिव में कन्वर्ट करिएगा तो क्या हो जाएगा फ्रेंड्स कि it is time for the bell to be rung, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर रिंग है फ्रेंड्स तो यहाँ रंग हो जाएगा, तो ये बारह का correct answer option number A हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल को देखिए, fill in the blanks with suitable option, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर है Catherine says that she in love before, तेरह का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A had never been, Catherine, Catherine says that she had never been in love before. अगला सवाल को देखिए friends, translate into English, Mahatma Gandhi का जन्म दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को गुजरात के पोरबंदर में हुआ था। ये भी एक जीके जीएस है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। महात्मा गांधी का जन्म कहाँ हुआ था, तो ये दो अक्टूबर को याद रखिएगा, गांधी जयंती मनाया जाता है दो अक्टूबर को। चौदह का करेक्ट आंसर हो जाएगा friends option number B, Mahatma Gandhi was born at Porbandar in Gujarat on second October eighteen sixty nine. अगला सवाल को देखिए कि identify the correct tense in the given sentence. Tense से भी एक सवाल पूछा था, he had been trying to get her on the phone, he had been करा है, ठीक है फ्रेंड्स, हैड बीन ट्राइंग करा है ना, तो ये पंद्रह का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा percent present perfect continuous tense का हो जाएगा।
सॉरी प्रेजेंट नहीं पास्ट होगा friends, past perfect, had been लगा हुआ है ना तो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सोलह नंबर सवाल को देखिए, कह रहा है choose the correct phrasal verb for the underline part of the sentence, the whole town was destroyed by floods. तो सोलह का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, विप्ड आउट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, प्रस्तुत वाक्य के रेखांकित भाग में डिस्ट्रॉय के लिए सही वाक्यांश है जो वाइप आउट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर डिस्ट्रॉय का वाइप वाइप्ड आउट हो जाएगा। सत्रह नंबर सवाल को देखिए, सत्रह नंबर सवाल आपका है, सत्रह number fill in the blanks with the appropriate modal, Ram is not feeling well, he यहाँ पर कंसल्ट अ डॉक्टर। तो सत्रह का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सत्रह का करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, तो देखिए यहाँ पर कह रहा है ना कि अच्छा महसूस नहीं कर रहा था, he should हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, कह रहा है Ram is not feeling well, यानी कि वो अच्छा महसूस नहीं कर रहा है, इसलिए he should consult a doctor, इसलिए उसे डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। अगला सवाल आपका है कि choose the appropriate option to change the following sentence from affirmative to negative sentence. Affirmative से नेगेटिव कर रहा है तो अफर्मेटिव में क्या दिया हुआ है, she is too innocent to doubt him. तो आपका इसका करेक्ट आंसर अठारह को हो जाएगा option number A, she is so innocent that she can not doubt him. अगला सवाल देखिए, उन्नीस नंबर सवाल को देखिए, choose the one which express the right meaning of the given word. उन्नीस नंबर सवाल का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, तो अलर्ट है, तो अलर्ट का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क्विक हो जाएगा। Choose the one which express the right meaning of the given word, तो अलर्ट है तो इसका क्या हो जाएगा, क्विक हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, उन्नीस का अलर्ट मतलब क्या होता है, चेतावनी होता है फ्रेंड्स, क्विक मतलब क्या होता है, एक तरह से जल्दी होता है, मतलब कि एक्टिव होता है, तो इसका ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। बीस नंबर सवाल को देखिए, बीस नंबर सवाल, choose the one which opposite the right meaning of the given word, इसका अपोजिट पूछ रहा है फ्रेंड्स। ठीक है, बीस नंबर सवाल का हो जाएगा तो फ्रेंड्स जिग्नेटिक मतलब क्या होता है, जिग्नेटिक मतलब होता है विशाल होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका अपोजिट कर रहा है तो विशाल का अपोजिट क्या हो जाएगा, तो टिन्नी हो जाएगा। टिन्नी मतलब क्या होता है, टिन्नी मतलब बहुत छोटा होता है, और जिग्नेटिक मतलब क्या होता है, बड़ा होता है, तो इसका अपोजिट ये हो जाएगा। अगला सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से किसमें टंगस्टन का प्रयोग किया जाता है, तो इक्कीस नंबर सवाल का गेस करते चलिए, टंगस्टन का जो बल्बों का फिलामेंट में प्रयोग किया जाता है, तो विद्युत बल्ब इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला है फ्रेंड्स आपका, चुंबकीय बल रेखाएं निम्नलिखित में से किससे निकलती है, बाईस का जो करेक्ट आंसर है उत्तरी ध्रुव से निकलती है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए बाईस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तेईस नंबर सवाल देखिए, प्रकाश का प्रकीर्णन देखा जा सकता है, तो तेईस का करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या, सूर्योदय के समय लालिमा में भी है, सूर्यास्त के समय लालिमा में, आकाश के यानी ऑप्शन नंबर डी इसका correct answer option number D हो जाएगा। चौबीस नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स, मानव में नाभिक दूरी की परिवर्तन निम्नलिखित में से किसके कारण होती है, सॉरी मानव आँख में ना नाभिक दूरी का परिवर्तन किसके कारण होती है, तो चौबीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, option number A ciliary muscles के द्वारा देखा जाता है। अगला सवाल को देखिए, गाड़ियों में पीछे देखने के लिए दर्पण का आवर्धन निम्नलिखित में से में क्या होगा। देखिए गाड़ियों के पीछे जो साइड मिरर लगा रहता है फ्रेंड्स उत्तल दर्पण होता है, ठीक है, तो उसका आवर्धन कर रहा है तो 25 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, एक से कम होता है। ध्यान से याद रखिएगा, क्वेश्चन थोड़ा घुमाया हुआ है। जनरली पूछा जाता है गाड़ियों में पीछे देखने के लिए कौन सा दर्पण का प्रयोग होता है, तो उत्तल दर्पण का उसका आवर्धन क्षमता, आवर्धन कितना होगा तो एक से कम होगा। अगला सवाल 26 नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित माध्यमों में से किसने प्रकाश की गति का अधिकतम होती है? प्रकाश की अधिकतम गति किसमें होगी? तो 26 नंबर सवाल का सबसे ज़्यादा हो जाएगा प्रकाश का, तो वायु में हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। कागज, जल, तेल की अपेक्षा वायु में सबसे प्रकाश है जो किसमें गमन करती है फ्रेंड्स, तो अनुप्रस्थ तरंग में गमन करती है, जबकि ध्वनि है जो अनुदैर्ध्य तरंग में गमन करती है। भी दोनों याद रखिएगा, पॉइंट पूछा जाता है। प्रकाश है जो अनुप्रस्थ में गमन करती है और ध्वनि है जो अनुदैर्ध्य तरंग में गमन करती है। शून्य प्रतिरोध वाले पदार्थ को निम्नलिखित में से क्या कहेंगे? जिसका प्रतिरोध शून्य है वैसे पदार्थ को क्या कहा जाता है फ्रेंड्स? सत्ताईस का अतिचालक कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए सत्ताईस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर सवाल आपका है, निम्नलिखित में से कौन सा अम्लीय है? अम्लीय का रहा है फ्रेंड्स, तो चलिए गेस करें आपको अट्ठाईस का करेक्ट आंसर क्या होगा। अट्ठाईस सॉरी हाँ अट्ठाईस नंबर सवाल का, तो अट्ठाईस का टमाटर है, दूध है, लेमन जूस है, उपयुक्त में से सभी है। तो देखिए फ्रेंड्स अम्लीय कराने, तो देखिए लेमन जूस, लेमन नींबू का जूस होता है जो अम्लीय होता है, उसका पीएच मान सात से कम होता है फ्रेंड्स, तो इसका correct answer option number A हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, लेमन जूस ये जो अम्लीय होगा, ठीक है। पीएच स्केल के द्वारा मापा जाता है कि कौन सा है जो विलयन है जो क्षारीय या अम्लीय है। पीएच स्केल का खोज किसने, सोरेनसन साहब ने किया था, ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो लेमन जूस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल को देखिए फ्रेंड्स, अगला सवाल आपका है कि निम्नलिखित में से कौन सा नीले लिटमस को लाल में बदल देगा? तो उनतीस का जो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, एक मिनट फ्रेंड्स, अट्ठाईस नंबर सम में थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है। इनमें से कौन सा अम्लीय है? टमाटर का भी पीएच मान उससे कम होता है, दूध का भी होता है जो सात से कम होता है। सॉरी फ्रेंड्स, अट्ठाईस का जो करेक्ट आंसर होगा ना ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ ध्यान नहीं दिए क्योंकि टमाटर में ऑक्जेलिक एसिड पाया जाता है फ्रेंड्स, एसिड रहता है, अम्लीय रहता है, वो भी रहता है, और दूध में भी है जो पीएच मान है जो सात से कम ही रहता है। तो क्वेश्चन देखिए इस तरह से घुमाया है तो इसका correct answer option number D हो जाएगा। सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ इसका डी हो जाएगा, अट्ठाईस का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, सभी का हो जाएगा। उनतीस नंबर सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा नीले लिटमस को लाल में बदल देगा? तो उनतीस नंबर सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सिरका। सिरका जिसमें टार्टेरिक एसिड पाया जाता है, सभी लोग याद रखिए, नीले लिटमस को लाल में बदल देगा। चलिए अगला सवाल है, कास्टिंग कास्टिंग पोटास का रासायनिक सूत्र क्या है? तो तीस नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड हो जाएगा, तो यह इसका correct answer potassium hydroxide K O H हो जाएगा। कास्टिंग पोटास का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो के ओ एच होता है फ्रेंड्स, इसका क्या हो, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल को देखिए, रासायनिक भाषा में मोर्चा यानी जंग लगना क्या है? तो इकतीस का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, हाइड हाइड्रेट फेरिक ऑक्साइड। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रासायनिक भाषा में मोर्चा यानी जंग लगना, जंग लगना है जो फ्रेंड्स एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है, इसको रासायनिक भाषा में क्या हाइड्रेट फेरिक ऑक्साइड कहा जाता है। अगला सवाल को देखिए, सी ओ टू और एच टू दोनों गैसें होती है? तो बत्तीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। सी ओ टू और एच टू दोनों गैसें होती है। तो कैसी होती है फ्रेंड्स? तो आपका रंगहीन होती है और पानी में घुलनशील होती है, कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन का। तो ऑप्शन नंबर डी बत्तीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तैंतीस नंबर सवाल को देखिए, तैंतीस नंबर सवाल है, वसा युक्त भोजन बासी गंधयुक्त हो जाते हैं, बताइए कि निम्नलिखित में से किस क्रिया के कारण ऐसा होता है। अच्छा सवाल है तैंतीस का, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ऑक्सीकरण। ठीक है फ्रेंड्स, उप उपचयन जिसे अंग्रेजी में क्या कहते हैं, ऑक्सीकरण कहते हैं। तो तैंतीस का correct answer option number C हो जाएगा। चौंतीस नंबर सवाल को देखिए, चौंतीस नंबर सवाल आपका है कि विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या है? तो सबको पता होगा मारे, तो साइको साइनोकोबालामिन, साइनोकोबालामिन यानी ऑप्शन नंबर चौंतीस का ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पैंतीस नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से किस तत्व की कमी से घेंघा रोग होता है? तो सभी को पता होगा, पैंतीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आयोडीन की कमी से होता है। छत्तीस नंबर, अल्जाइमर रोग मानव शरीर के किस अंग को मुख्य रूप से प्रभावित करता है? अल्जाइमर का नाम आप लोग सुने होंगे। छत्तीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका हो जाएगा अल्जाइमर जो है आपका ब्रेन से यानी मस्तिष्क से संबंधित, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अल्जाइमर रोग यह भूलने का रोग होता है, याद रखिए। देखिए कन्फ्यूज, अल्जाइमर रोग हो जाता है जो क्या भूलने का रोग होता है। इस बीमारी से लक्षणों में क्या होता है, याददाश्त की कमी हो जाती है। ठीक है, निर्णय ले पाना, बोलने की दिक्कत आना, अल्जाइमर नामक रोग से मानव शरीर का जो प्रभावित होने वाला अंग है मुख्य रूप से मस्तिष्क होता है, जिसमें क्या है स्मरण क्षमता क्षीण हो जाती है। ठीक है, अल्जाइमर। अगला सवाल आपका फिर निम्नलिखित नदियों में से कौन सी एक पंचनद में सम्मिलित नहीं है? तो सैंतीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा friends option number B Sindhu. ठीक है फ्रेंड्स, झेलम, सतलज और ब्यास है जो आपका पंचनद में सम्मिलित है, जबकि सिंधु है जो आपका नहीं है। पंचनद में सिंधु के बाएं किनारे पर स्थित पांच नदियां शामिल है। ठीक है फ्रेंड्स, वे सिंधु नदी के सहायक नदियां भी हैं। इनका उद्गम हिमालय में होता है। जैसे झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलज, ये पंचनद में है, जबकि सिंधु नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, झेलम, सतलज, ब्यास हो गया, रावी हो गया, ठीक है फ्रेंड्स, और चिनाब, ये है जो आपका पंचनद में है, जबकि सिंधु नहीं है। अगला सवाल को देखिए, अगला सवाल है कि पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिश निम्नलिखित में से किस काल के लिए है? पंद्रहवें वित्त आयोग का, तो अड़तीस का जो correct answer option number C हो जाएगा, दो हज़ार इक्कीस बाईस से लेकर के दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक के लिए। अगला सवाल है उनचालीस नंबर सवाल आपका है कि भारतीय संविधान की छठी अनुसूची में स्वायत्ता जिला परिषद की व्यवस्था उत्तर पूर्व भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य पर लागू नहीं होती है? तो उनचालीस का जो करेक्ट आंसर है नागालैंड पर लागू नहीं होती है। अगला सवाल, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? ठीक है फ्रेंड्स, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो चालीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ये इनका भगत सिंह का ना, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? बहुत ही फेमस क्वेश्चन, सबको पता होगा। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस आठ मार्च को मनाया जाता है। तो इकतालीस का correct answer option number A हो जाएगा। बयालीस नेताजी सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ स्थित है?
बयालीस का ये आपका पटियाला में पड़ता है ना, नेताजी सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय खेल संस्थान पटियाला, चंडीगढ़ पटियाला में पड़ता है, तो इसका correct answer option number D हो जाएगा। अगला सवाल है वेलिंगटन कप का संबंध किस खेल से संबंधित है? तो तैंतालीस का जो करेक्ट आंसर है वेलिंगटन कप है जो फिर हो गया, फिर रंगा स्वामी कप हो गया, ये सब हॉकी से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर। हॉकी हो गया फ्रेंड्स, वेलिंगटन कप हो गया, आगा कप, आगा खां कप हो गया, ध्यानचंद ट्रॉफी हो गया, रंगा स्वामी हो गया, ये सभी है जो आपका हॉकी से संबंधित है। अगला सवाल को देखिए फ्रेंड्स कि निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द इंटरनेट कार्य प्रणाली से संबंधित है? चौवालीस का करेक्ट आंसर है तो डब्ल्यू डब्ल्यू ए भी है, एच टी पी सभी है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्रंटियर गांधी किसे कहा जाता है? तो चलिए इसका जवाब सबको पता होगा, फ्रंटियर गांधी के, तो पैंतालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? खान अब्दुल गफ्फार खान को कहा जाता है। छियालीस नंबर सवाल को देखिए, भारत, भारत के राष्ट्रीय कैलेंडर का यह पहला मास है। भारत के राष्ट्रीय कैलेंडर का क्या होता है पहला मास? चलिए छियालीस का गेस करें फ्रेंड्स, तो चैत होता है, ठीक है, फागुन है जो अंतिम होता है, तो इसका करेक्ट आंसर डी हो गया। भारतीय संविधान में कितने अध्याय हैं? तो अध्याय कितने हैं? सैंतालीस का, तो बाईस अध्याय, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट। फेसबुक का संस्थापक कौन है, भी क्वेश्चन पूछा जाता है। अड़तालीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? तो ऑप्शन नंबर ए है मार्क जुकर जुकरबर्ग है फेसबुक के संस्थापक। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य शैली केरल से संबंधित नहीं है? केरल से संबंधित कौन सा नहीं है? तो उनचास का करें भारतनाट्यम, भारतनाट्यम इससे संबंधित नहीं, ऑप्शन नंबर ए इसका करेगा, बाकी केरल से संबंधित है। कथकली, मोहिनीअट्टम ये सब है जो फ्रेंड्स सब केरल से संबंधित है, जबकि भारतनाट्यम का शैली जो कहाँ संबंधित है? ये तमिलनाडु से है। अगला सवाल को देखिए, भारत में विधि निर्माता सर्वोच्च निकाय कौन सा है? तो विधि निर्माता सबसे सबसे पावरफुल क्या है भारत में? संसद है फ्रेंड्स, ठीक है। संसद, संसद के तीन अंग होते हैं, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा, ठीक है। यही है आपका जो कानून बनाने जो भी है फ्रेंड्स, इसी से बनता है। सबसे पावरफुल संसद है, पार्लियामेंट है। तो पचास का correct answer option number A हो जाएगा। इक्यावन नंबर है, सिल्ली पॉइंट किस खेल से संबंधित है? सिल्ली पॉइंट आप लोग बहुत बार नाम सुने हुए, क्रिकेट में सिल्ली पॉइंट कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। सूरत शहर किस नदी पर है फ्रेंड्स? सूरत शहर, तो इसका ट्रिक भी बताया, सूरत लेके तापेंगे ज्ञान, यानी ऑप्शन नंबर बी ताप्ती नदी किनारे है जो आपका सूरत शहर है। फिर है friends U N I V A C का उदाहरण है, ठीक है। तो तिरपन नंबर सवाल का करेक्ट आंसर क्या होगा, गेस करें फ्रेंड्स। ये जो कौन सा पीढ़ी का कंप्यूटर है, तो आपका तिरपन का करेक्ट आंसर बी हो गया, दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर का उदाहरण है, ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? चौवन नंबर सवाल को देखिए तो करा निर्वाचन है जो फ्रेंड्स आपका भाग पंद्रह में, तो सही है, याद करते चले। आपातकालीन उपबंध अठारह भाग ये भी आपका संविधान संशोधन भाई बाईस इक्कीस दे रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। संविधान संशोधन को लेख संविधान के इक्कीस में, ये तो बिल्कुल गलत है, क्योंकि संविधान संशोधन है जो फ्रेंड्स अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत क्या आता है, भाग बीस में इसका वर्णन है, यहाँ इक्कीस दे रहा है, इसका लिए इसलिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर चौवन का correct answer option number C हो जाएगा। कि में कौन सा सुमेलित नहीं है, तो आपका संविधान संशोधन भाग बीस में है, सभी लोग याद रखिए। अनुच्छेद कितना तीन सौ अड़सठ। और भारतीय संविधान में संशोधन की प्रक्रिया अपनाया गया है, कहाँ से लिया गया है, तो दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया है फ्रेंड्स, सभी लोग याद रखिएगा, ठीक है, साउथ अफ्रीका के संविधान से लिया गया है। और अगला सवाल है, रेड क्रॉस की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो पचपन का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो पचपन का जो करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में हुआ था।
इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ तिरसठ में हुआ था, हेनरी डून डुनेंट के द्वारा जिनेवा में किया गया था, याद रखिएगा। रेड क्रॉस के संस्थापक कौन थे? तो हेनरी डुनेंट थे फ्रेंड्स। इसका स्थापना कहाँ हुआ था? जिनेवा में। कब हुआ था? अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में। अगला है मेहंदी निम्नलिखित में से किस राज्य का लोक कला है? ठीक है सर, मेहंदी छप्पन का करेक्ट आंसर ये मेहंदी राजस्थान का हो जाएगा। सोलह महाजन पदों में कंबोज महाजन की कम, कंबोज महाजन पद की राजधानी कहाँ थी? तो संतावन नंबर सवाल का हो जाएगा फ्रेंड्स हाटक था। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका संतावन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अंठावन नंबर सवाल को देखिए, अंठावन नंबर सवाल है विधि निर्माण की प्रक्रिया भारतीय संविधान के किस देश के संविधान से लिया गया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए प्रत्येक दिन मैं अलग अलग प्रकाशन के बुक से मैं आप लोगों को प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराऊंगा फ्रेंड्स। सभी तरह का प्रैक्टिस सेट आप लोग अभी देखते रहिए। जो थोड़ा बहुत अभी तैयारी इस सेट से होगी फ्रेंड्स वो आपको एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी, तो आप लोग प्रत्येक दिन देखिएगा वीडियो। अंठावन का करेक्ट आंसर ब्रिटेन से हो जाएगा फ्रेंड्स। ठीक है, विधि निर्माण की प्रक्रिया भारतीय संविधान में ब्रिटेन के संविधान से लिया गया, संसदीय प्रणाली भी यहीं से अपनाया गया है। जबकि अमेरिका से आप लोग को पता है मौलिक कर्तव्य लिया गया है, राष्ट्रपति के पद, उपराष्ट्रपति के पद, मौलिक अधिकार ये सब है जो अमेरिका से लिया गया है। मौलिक कर्तव्य कहाँ से लिया गया है फ्रेंड्स? तो मौलिक कर्तव्य है रूस से लिया गया, सोवियत संघ रूस से लिया गया है। तो इससे भी एक क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसका अंठावन का होगा ब्रिटेन से हो जाएगा विधि निर्माण प्रक्रिया। उनसठ नंबर सवाल को देखिए, सूचना का अधिकार अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ था? ये आपका Bihar police में बहुत बार एग्जाम में कुछ पूछा जा चुका है फ्रेंड्स, तो 2005 में हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, उनसठ का हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स कि अष्ट दिग्गज निम्नलिखित में से किस विजयनगर शासक के दरबार को सुशोभित करता था? तो साठ का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, कृष्ण देव राय हो जाएगा। साठ का correct answer option number D हो जाएगा। इकसठ नंबर देखिए, इकसठ नंबर सवाल आपका है निम्नलिखित में से कौन सा एक शीत मरुस्थल है? तो इकसठ का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा शीत मरुस्थल, तो लद्दाख इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल आपको देखिए कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो बासठ का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, छब्बीस जनवरी को। याद रखिए फ्रेंड्स छब्बीस जनवरी को गणतंत्र दिवस भी मनाया जाता है और उसी दिन अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस भी मनाया जाता है। ठीक है, तो गणतंत्र दिवस के दिन अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क, इस तरह से याद रखें। अगला सवाल आपका देखें, विधान परिषद का सदस्य बनने तो न्यूनतम आयु सीमा कितनी निर्धारित होती है? तो तिरसठ का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? तीस वर्ष हो जाएगा। राज्यसभा का सदस्य के भी तीन तीस वर्ष है फ्रेंड्स और विधान परिषद के सदस्य का भी तीस वर्ष है, जबकि लोकसभा सदस्य के लिए कितना है? तो पच्चीस वर्ष है। चौंसठ नंबर सवाल सुमेलित करा, खेतड़ी, नेवली, जादूगोड़ा के कौन सा जगह पे क्या खनिज पाया जाता है उसका सुमेलित करना है चौंसठ का फ्रेंड्स, तो सही कौन है? तो चौंसठ का correct answer option number B हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि खेतड़ी, खेतड़ी कहाँ पाया जाता है फ्रेंड्स? तो खेतड़ी में, सॉरी खेतड़ी में क्या पाया जाता है? तो तांबा पाया जाता है। उसके बाद में फ्रेंड्स आपका बी हो गया नवेली, नवेली में क्या पाया जाता है फ्रेंड्स? तो ये लिग्नाइट पाया जाता है। जादूगोड़ा तो आप लोग को पता है यूरेनियम वाला हो गया फ्रेंड्स। ठीक है, बच गया केंद्रमुख में क्या पाया जाता है? तो फ्रेंड्स केंद्रमुख में आपका ये आपका लोहा हो जाएगा, ठीक है। तो correct answer option number B हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, समझ गए होंगे। तांबा है जो खेतड़ी में पाया जाता है फ्रेंड्स। नवेली में क्या पाया जाता है? तो नवेली में आपका लिग्नाइट पाया जाता है। नवेली में निग्न जादू गोड़ा है जो यूरेनियम के लिए फेमस है फ्रेंड्स, बच गया। और केंद्रमुख में तो ये लोहा के लिए प्रसिद्ध है। चलिए अगला सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स, कृष्ण छिद्र सिद्धांत के प्रतिपादक, ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में हुआ है, एस चंद्रशेखर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए अगला छियासठ नंबर सवाल है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स कि तारों के मध्य दूरी ज्ञात करने के लिए इकाई क्या कहलाती है? तो ये क्या होगा फ्रेंड्स, तारों के मध्य दूरी के छियासठ का करेक्ट आंसर ये प्रकाश वर्ष। प्रकाश वर्ष लंबी दूरी का जो है क्या मात्रक है, पार्सेक है जो इससे भी बड़ा है फ्रेंड्स। तो पर, प्रकाश वर्ष और पार्सेक दोनों है जो लंबी दूरी का यूनिट है, इसे आप लोग याद रखिएगा। सड़सठ नंबर सवाल को देखिए, वातावरण के जैविक एवं अजैविक घटकों के अंतःक्रिया विकसित तंत्र को क्या कहते हैं? जैविक और अजैविक, ठीक है फ्रेंड्स, जैविक मतलब समझ रहे हैं, अजैविक मतलब समझ रहे हैं। तो जैविक निर्जीव सजीव हो गया, जैविक निर्जीव हो गया, तो सड़सठ का करेक्ट है, ये पारिस्थितिकी तंत्र कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल को देखिए, अड़सठ नंबर सवाल को देखिए, सुंदरी वृक्ष निम्नलिखित में से किसकी एक विश्व प्रकार की वनस्पति? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है अड़सठ नंबर, ये बार बार पूछा जाता है सुंदरी वृक्ष, ठीक है, ज्वारीय वन में पाया जाता है ना। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा अड़सठ का ऑप्शन नंबर डी, सुंदरवन का डेल्टा भी आप लोग को पता होगा जहाँ मैंग्रोव जंगल देखने को मिलते हैं। तो अड़सठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स कि सुंदरी वृक्ष में से किसके किसके अगर वनस्पति है तो ज्वारीय वन में सुंदरी वृक्ष देखने को मिलता है। अगला निम्नलिखित में से कौन सा हिमनद सबसे बड़ा है, कौन सा सबसे बड़ा हिमनद कौन कर रहा है फ्रेंड्स? तो सियाचिन का नाम आप लोग सुनेंगे, ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट आंसर होगा भूकंप। अगला सवाल है आपका, भूकंप की सर्वाधिक विनाशकारी तरंग कौन? ये बहुत टॉप मोस्ट वीवीआई सवाल है, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए तीन तरह का ये तरंग होता है फ्रेंड्स, आप लोग याद रखिएगा। सत्तर का पी तरंग होता है जिसे प्राथमिक तरंग कहा जाता है फ्रेंड्स, और एस तरंग होता है जिसे सेकेंडरी द्वितीयक कहता है फ्रेंड्स, और एल तरंग होता है जिसको लैंगिट्यूड यानी सतही तरंग कहा जाता है। इसमें जो सबसे खतरनाक होता है फ्रेंड्स एल तरंग है जो सबसे खतरनाक होता है। पी हो गया जो आपका प्राइमरी वेव हो गया तो ये उतना खतरनाक नहीं होता है, सेकेंडरी भी नहीं होता है, ठीक है फ्रेंड्स। लेकिन जो तीसरा जो एल तरंग है ना, ये बहुत ही खतरनाक होता है। तीन ही तरह का होता है, टी तरंग तो होता ही नहीं, तो ऐसे ही ऑप्शन से छट गया था। इसमें याद रखिएगा पी एस एल में अगर जो पूछे फ्रेंड्स तो आपका ये सबसे खतरनाक होता है जो सतही तरंगे होते हैं ना, एल तरंगे खतरनाक होते हैं। अगला सवाल को देखिए फ्रेंड्स कि भूजल पर संयुक्त भूजल पर संयुक्त राष्ट्र जल शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ किया गया था? 2022 में तो ये फ्रांस के पेरिस में किया गया था। Option number six correct answer हो जाएगा। बहत्तर नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ की सत्रहवीं एशिया प्रशांत क्षेत्रीय बैठक ए पी आर एम दिसंबर 2022 में कहाँ आयोजित की गई थी? तो बहत्तर का करेक्ट पेरिस में भी किया गया था, ठीक है फ्रेंड्स, सॉरी पेरिस कर रहे हैं, सिंगापुर में किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है आपका फ्रेंड्स की दोहा में आयोजित एशियाई स्नूकर चैंपियनशिप दो दो हज़ार तेईस का खिताब किसने जीता था? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल, तिहत्तर का, तो ये पंकज आडवाणी के द्वारा जीता गया था फ्रेंड्स, ठीक है।
तो दो एक क्वेश्चन पूछा स्कूनर पंकज आज अडवाणी किस खेल से संबंधित है? तो स्कूनर चैंपियन है फ्रेंड, ठीक है, याद रखिएगा। तो ये दोहा वाला यही जीते थे पंकज अडवाणी। अगला सतहत्तर नंबर चौहत्तर नंबर सवाल देखिए, पहली बार भारतीय नौसेना दिवस समारोह राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली के बाहर में आयोजित किया गया था। चौहत्तर का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका विशाखापट्टनम में किया गया था, option number B correct answer हो जाएगा। विश्व मृदा दिवस 2022 का थीम क्या था, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका हो जाएगा सॉइल वेयर फूड बिगिंस, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। छिहत्तर नंबर सवाल देखिए, किस संस्था ने अपनी पहली वार्षिक state of global water resources report 2021 जारी की है? तो छिहत्तर का correct answer option number option number D हो जाएगा, डब्ल्यू एम ओ ने किया जारी। अगला है, दिव्यांग के लिए एकल विभाग का उद्घाटन करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो सतहत्तर का ये महाराष्ट्र हो गया है, ऑप्शन नंबर सी, दिव्यांग के लिए अलग विभाग का उद्घाटन महाराष्ट्र। अठहत्तर नंबर सवाल को देखिए, हाल ही में अपनी तरह का जनजातीय शीतकालीन महोत्सव आयोजित किया गया है, तो अठहत्तर का करेक्ट है जम्मू कश्मीर हो जाएगा। जम्मू कश्मीर में अपनी तरह का जनजातीय शीतकालीन महोत्सव आयोजन किया था, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अठहत्तर का। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट योजना शुरू की है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, तो इसका उत्तर प्रदेश यूपी हो जाएगा, option number D correct answer हो जाएगा। अस्सी नंबर सवाल को देखिए कि हाल ही में विदेश में प्रवासी कामगारों से सौ अरब डॉलर का प्रेषण प्राप्त करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? तो अस्सी का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A India Bharat हो जाएगा। कोलंबिया में आयोजित भारोत्तोलन विश्व चैंपियनशिप में मीराबाई चानू ने कौन सा पदक जीता था? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स इक्यासी का, तो इसका करेक्ट नहीं, ये रजत पदक जीता था फ्रेंड्स, ठीक है। मीराबाई चानू कौन सा पदक? रजत पदक। अगला फीफा विश्व कप दो हज़ार में सर्वाधिक गोल करने वाले खिलाड़ियों का गोल्डन बूट पुरस्कार किसे प्रदान किया गया था? बेरासी का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है, बेरासी का डी किलियन एम एम्बाप्पे। अगला सवाल है देखिए फ्रेंड्स आपका ये मैथमेटिक्स से है, इस तरह से रहेगा आपका कि तीस लीटर के अल्कोहल और पानी के मिश्रण में बीस प्रतिशत अल्कोहल है, छः लीटर पानी और मिला दिया जाए तो अल्कोहल का प्रतिशत क्या है? तो बहुत ही सिंपल सवाल है फ्रेंड्स, इसको बना लीजिएगा। इसका करेक्ट आंसर आएगा तिरासी का ऑप्शन नंबर सी आएगा, सोलह अड़तालीस पचास बटा तीन प्रतिशत। ये मैथमेटिक्स का सवाल है फ्रेंड्स, ये भी देखिए सिंपल है, ए का पच्चीस परसेंट बराबर बी का इतना है तो ए और बी का अनुपात सिंपल है फ्रेंड्स, ए का पच्चीस बटा सौ कर दिया बराबर बी है, इससे ए का मान और बी का मान निकल जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ बी का सोलह है तो इससे ए बी का मान निकल जाए फिर अनुपात हो जाएगा। तो इसका जो चौरासी नंबर सवाल है इसका सोल्व करिएगा फ्रेंड्स, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर दो अनुपात तीन आएगा, ठीक है, इसका दो अनुपात तीन आएगा। अगला है किसी विद्यालय में चालीस परसेंट छात्र है तथा छात्राओं की कुल संख्या इतना है तो छात्रों की संख्या कितनी? सिंपल सा सवाल है फ्रेंड्स, पचासी नंबर सवाल का सोल्व करिएगा तो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा आपका पचासी का करेक्ट तीन सौ साठ आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट। किसी विद्यालय में चालीस प्रतिशत छात्र हैं तथा छात्राओं की कुल संख्या पाँच सौ चालीस है, तो छात्रों की संख्या कितनी है? ठीक, सिंपल है फ्रेंड्स, बन जाएगा ये। छात्रों की संख्या कितना मारिएगा, मान करके बनाइएगा तो बन जाएगा तीन सौ साठ आएगा फ्रेंड्स। अगला सवाल है, राम का तीस प्रतिशत बराबर श्याम का पैंतीस प्रतिशत, तो श्याम और राम का अनुपात सिंपल ये भी है फ्रेंड्स, उसी राम का एक समान लीजिएगा, इस तरह से करिएगा, इसका भी तो बन जाएगा, इसका वाई मान लीजिएगा। तो तीन संख्याओं का औसत इतना इतना है तो उनका औसत इतना है, तो ये सिंपल है फ्रेंड्स, ये सब बन जाएगा। मैथमेटिक्स का सवाल है सब, छोटा कोई खास नहीं है। मैथमेटिक्स का हूबहू लड़ता भी नहीं है फ्रेंड्स, जो बेसिक है आपका टेंथ लेवल का उसको पढ़े रहिएगा तो सोल्व कर लीजिएगा। ये टंकी वाला से दिया है। फिर यदि दो संख्याओं का गुणनफल इतना है, उनका मसा इतना है, तो ये फार्मूला पर बन जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है, नब्बे का फार्मूला पर बन जाएगा। लसा बराबर क्या होता है, गुणनफल बटा मसा होता है। यहाँ पर दिया हुआ है फ्रेंड्स आपका चौदह सौ, तो चौदह सौ बटा पाँच हो जाएगा, तो सिंपल है। यहाँ पर तो लसा का लसा बराबर डायरेक्ट फार्मूला होता है, गुणनफल बटा क्या हो जाता है, मसा बराबर होता है, तो लसा बराबर तो गुणनफल चौदह सौ दिया हुआ है फ्रेंड्स, ठीक है, और मसा कितना दिया हुआ है, पाँच दिया हुआ है, तो पाँच से इसको काट दीजिएगा, तो पाँच से काटिएगा तो यह इतना बटा पाँच करिएगा तो क्या हो जाएगा आपका, पाँच दूना के दस हो गया, आठ पचास दो सौ अस्सी आ जाएगा, ठीक है। लसा बराबर फार्मूला होता है ना आपका, गुणनफल बटा मसा, इसी तरह से होता है फ्रेंड्स, ठीक है। नहीं तो फिर लसा गुने मसा बराबर क्या होता है, गुणनफल होता है, तो इस तरह से बन जाएगा। इक्यानवे का भी आपका है फ्रेंड्स, आपका मैथमेटिक्स का है, तो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी आएगा। इसका बानवे नंबर सवाल इसका हल करिएगा तो ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर ए आएगा। मैथमेटिक्स का है, चौदह के दो भाग किए जाते हैं, पहले भाग का सात गुना इतना, सब मैथमेटिक्स का सवाल है, ठीक है। इसको छोड़ते हैं फ्रेंड्स, चलिए आगे आगे देखते हैं। ये रीजनिंग टाइप का सवाल है फ्रेंड्स, ठीक है, कि कह रहा है कि सूर्योदय के समय अर्पणा और सीता एक दूसरे के आमने सामने खड़ी होकर बातचीत कर रही है। इस समय सीता की परछाई अर्पणा के बाएं ओर बन रही है, तो बताइए कि सीता का मुख और कौन सा होगा। तो पंचानवे का जो आपका करेक्ट आंसर आएगा दक्षिण की ओर हो जाएगा, ठीक है, option number B correct answer हो जाएगा। छियानवे नंबर सवाल देखिए, एक फोटो ये आपका है रिलेशन वाला है फ्रेंड, ठीक है। एक फोटो की ओर संकेत करते हुए हुए राम ने कहा उसकी माता की एक मात्र संतान मेरे पिता का एक पुत्र है। राम किसके फोटो की ओर संकेत कर रहा है? तो छियानवे का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, इसका हो जाएगा अपना किसकी ओर कर रहा है, एक फोटो की ओर संकेत करते हुए राम ने कहा उसकी माता की एकमात्र संतान मेरे पिता का एकमात्र पुत्र, अपने ओर कर रहा स्वयं हो जाएगा। ये मैथमेटिक्स का है, संतानवे नंबर सवाल का करेक्ट आंसर आपका सोल्व करेगा तो ऑप्शन नंबर डी आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। दो पासे दिए गए हैं, इस पासे में पासे में अंक एक विपरीत क्या होगा, तो अंठानवे का जो करेक्ट आंसर आएगा एक है ना, तो एक पौने तीन पाँच, इसका छः आएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला आकृति में त्रिभुजों की संख्या ज्ञात करें निन्यानवे का, निन्यानवे में टोटल इसमें कितना त्रिभुज आएगा देखिएगा फ्रेंड्स, तो इसको देखिएगा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, टोटल इसमें कितना आएगा फ्रेंड्स, तो बारह आएगा, ठीक है। सौ नंबर सवाल को देखिए, F R U I T का जल प्रतिबिंब कैसा होगा, जल प्रतिबिंब कैसा होगा, तो इस तरह से आएगा। तो देखिए इस तरह का प्रैक्टिस सेट था फ्रेंड्स, मिला जुला सब क्वेश्चन था, क्वेश्चन का लेवल ठीक ही था, ठीक है। तो इस तरह से देखते रहिए प्रत्येक दिन प्रैक्टिस सेट फ्रेंड्स, तो कुछ ना कुछ तो आपको सीखने को मिलेगा। और कंटिन्यू प्रैक्टिस सेट करने से और रेगुलर पढ़ाई करने से क्या आपका बेस मजबूत रहेगा और क्या है लेवल बना रहेगा, ठीक है फ्रेंड्स। बाकी एग्जाम में तो क्वेश्चन जिस तरह से पूछे तो सभी के लिए एक समान रहता है। और फ्रेंड्स आपका कॉमन सेंस यूज़ करना है, ऑप्शन से भी प्रश्न का आंसर छांटना है, नेगेटिव मार्क्स है नहीं, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप लोग कमेंट करके हमें बताइएगा प्रत्येक दिन, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोग वीडियो को शेयर वेयर करिए, व्यूज आता है तो वीडियो बनाने में मन लगता है, तो आप लोग भी थोड़ा हौसला बढ़ा के रखें, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, देखने के लिए thanks.